Hello everyone, Huberman Lab Hindi episode number 5 में आपका स्वागत है। आज का डिस्कशन बहुत इंपॉर्टेंट है। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं addiction. Addiction बहुत बड़ी प्रॉब्लम है आज की सोसाइटी में, हर जगह addiction है। इस episode में जो भी इंफॉर्मेशन आई है वो huberman lab podcast से ली गई है। huberman lab podcast ने एक episode किया था addiction पे, defeat your addiction. Huberman lab ने एक साइकेट्रिस्ट और साइंटिस्ट को बुलाया था जिनका नाम डॉक्टर Anna Lembke है। Anna Lembke एक साइकेट्रिस्ट का काम कर रही हैं stanforduniversity में 20 साल से, जिनका काम है कि पेशेंट से डील करना जो addiction में है। हर एक तरीके के addiction के पेशेंट से उन्होंने काम किया है, जैसे कि drug addiction, alcohol addiction और बिहेवियर addiction. बिहेवियर लाइक कोई gambling का addiction हो सकता है, सेक्स का addiction हो सकता है लोगों को, pornography का जो बहुत ही कॉमन addiction हो रहा है आजकल, गेमिंग का addiction, ये सब addiction आते हैं बिहेवियर addiction के। बहुत इंटरेस्टिंग डिस्कशन है आज का। तो एंड ऑफ द episode आपको एक चीज़ पता लगने वाली है कि ये जितने भी addiction होते हैं इनका सभी का कॉमन पाथवे है। ये इंटरेस्टिंग चीज़ है हमारी बायोलॉजी की कि जितने भी addiction चलते हैं सभी का पाथवे कॉमन होता है। अगर आप बहुत ही एडिक्टेड हो किसी भी चीज़ में, सोशल मीडिया में, कहीं पर भी कोई भी addiction है आपको, तो आप एंड ऑफ द episode अगर आप देखोगे ये पूरा episode, आप हर एक तरीके के addiction से बाहर आ सकते हो। अगर आप एडिक्टेड नहीं हो किसी चीज़ से, कभी भी आप एडिक्टेड हो सकते हो, क्योंकि हमारा ब्रेन ऐसे वायर्ड है, ये addiction के लिए वायर्ड ही है हमारा ब्रेन। तो आपको अगर अच्छी अंडरस्टैंडिंग पता है, मैकेनिज्म पता है कि एडिक्टेड होते क्यों हैं और कैसे बाहर निकला जाता है, अगर आप उसकी science समझते हैं तो आप अपने आप को कभी भी किसी भी तरीके से addiction से बाहर लेके आ सकते हो। अगर आप सोचते हो कि आप एडिक्टेड नहीं हो, एक ऐसी इंपॉर्टेंट चीज़ सोचे जो करने से आपको मज़ा आता हो और वो चीज़ आपसे छीन ली जाए, वो काम भी हो सकता है, कोई चीज़ हो सकती है, आप एडिक्टेड हो उस चीज़ के लिए। बहुत ही लोग वर्क से भी एडिक्टेड होते हैं, किसी पर्सन से भी हो सकते हैं। आप मैकेनिज्म समझेंगे तो आप बहुत ही फार बेटर पोजीशन में होंगे कोई भी addiction को कैसे डिफीट करना है। डॉक्टर Anna Lembke की एक बहुत पॉपुलर बुक भी है, the dopamine nation, the find balance in the age of indulgence. ये जो एज है जिधर इतना ज़्यादा स्टिमुलेंट है, सोशल मीडिया है, पॉर्न है, video games है, आपको कैसी लाइफ जीनी है, बैलेंस लाइफ जीनी है इतनी स्टिमुलेंट होने के बावजूद। बहुत अच्छी बुक है डोपामिन नेशन, आप बाय कर सकते हैं अमेजोन से। कोई एफिलिएशन नहीं है इस वीडियो में किसी भी बुक की। तो उन्होंने 20 साल में जो उन्होंने सीखा, अपने पेशेंट से, addiction से कैसे बाहर आए, उनके experiences हैं। आ-, अगर आप डिटेल में जानना चाहते हैं तो आप बुक चेक कर सकते हैं। इंटरेस्टिंग चीज़ ये है गाइस, हम पहली जनरेशन है जो सोशल मीडिया से डील कर रहे हैं और स्टडीज़ बोलती हैं अगर कंपैरिजन किया गया है 2008 के लोगों का और 2018 के लोगों से। देखा जाता है जितनी भी ये रिच कंट्रीज़ हैं, जितनी भी डेवलप कंट्रीज़ हैं like US, Canada, Australia, Italy, Germany, in countries में क्या है, ये जो सब वेल्थी कंट्रीज़ हैं इनमें से लोगों की हैप्पीनेस देखी गई है। जो 2008 के लोग थे और आज 2018 के लोग ज़्यादा डिप्रेस्ड हैं। डिप्रेशन रेट बढ़ रहा है guys over the period of time. जितनी हमें कंफर्ट मिल रही है टेक्नोलॉजी के, सोशल मीडिया के हो गया, जो भी हमें घर पे इतनी ज़्यादा सहूलतें मिल रही हैं, तो भी डिप्रेशन रेट बढ़ता जा रहा है। और देखा गया है कि जो पुअर कंट्री हैं, गरीब देशों के में डिप्रेशन रेट अभी भी बहुत कम है। जितनी कंट्रीज़ अमीर हो रही हैं, वेल्थी हो रही हैं, उतना ज़्यादा डिप्रेशन भी बढ़ रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है गाइस? तो हम सब कुछ समझेंगे। ये वीडियो थोड़ा सा लंबा भी हो सकता है, आप बने रहें इस वीडियो में, आपको बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है इस वीडियो में। अगर आप एडिक्टेड हो नहीं हो, अगर हो गए तो कैसे addiction से बाहर आना है। सबसे पहले समझा जाए, 15% स्टडीज़ बोलती हैं 15% लोग जेनेटिकली एडिक्टिव बिहेवियर वाले होते हैं, उनको जीन से ही मिला होता है। जैसे आपने देखा होगा कुछ आपके दोस्त ड्रिंक्स करते हैं, बहुत ही मॉडरेशन में करते होंगे, कोई भी ड्रग करते हो, कुछ भी करते हो। कुछ लोग क्या होते हैं कि बहुत ही एडिक्टेड हो जाते हैं चीज़ों को। ये समझे आप, आपके जीन्स कैसे हैं। कुछ लोगों के बहुत ही एडिक्टिव बिहेवियर होता है, उन लोगों को तो बिल्कुल ड्रग छूना ही नहीं चाहिए, addiction से बाहर दूर ही रहो, कभी टेस्ट भी मत करो, क्योंकि आपके लिए मॉडरेशन में भी नहीं काम करेगा। कुछ लोग मॉडरेशन में चलाते हैं, पर आप ऐसे लोग हो कि आप मॉडरेशन में या तो आप करोगे या तो आप बिल्कुल नहीं करोगे। तो आपके लिए बेटर सोल्यूशन यही है कि आप ड्रग कोई भी चूज़ ही ना करें अगर आपका एडिक्टिव बिहेवियर है। और ये कैसे पता लगेगा? तो डॉक्टर Anna Lembke ने बहुत इंटरेस्टिंग वे में बताया कि जो लोग ज़्यादा इम्पल्सिव होते हैं वो ज़्यादा addiction में पड़ जाते हैं। अब इम्पल्सिविटी क्या होती है? Space between thought and action. जैसे एंड आपको कोई कोई थॉट आया, कोई डिज़ायर उठा अंदर से, वो आप कुछ लोग होते हैं जैसे डिज़ायर आता है, कोई थॉट आता है, उसी के साथ एक्शन कर देते हैं, तो वो लोग बहुत इम्पल्सिव होते हैं। थॉट आया, कुछ कर दिया बिना सोचे समझे। इनका सबसे ज़्यादा रिस्क होता है कि ये addiction में फंस सकते हैं। और एक इंटरेस्टिंग चीज़ आपको मैं बताता हूँ कि जो बहुत लोग addiction में पड़े हुए हैं वो प्लेजर फील करने के लिए, प्लेजर फील करने के लिए ड्रग परस्यू नहीं करते। जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, जैसे आप alcohol पीना शुरू करते हैं, रोज़ एक गिलास ड्रिंक पीते हैं। अब पहले तो उनको वो एक गिलास से प्लेजर मिलेगा, बाद में क्या होगा, वो सफरिंग, वो डिप्रेशन वाली स्टेट उन फील करेंगे नेक्स्ट डे, वो स्टेट को ख़त्म करने के लिए पियेंगे, प्लेजर के लिए नहीं, वो सफरिंग को ख़त्म करने के लिए पीते हैं। फिर बाद में जो लोग बहुत ही ड्रग परस्यू करते रहते हैं over the period of time, और उनकी थिंकिंग बन जाती है कि ये जो नॉर्मल लाइफ है इंटरेस्टिंग नहीं है, उन लोगों को बोरिंग लगने लग जाती है नॉर्मल लाइफ। और एवोल्यूशनरी पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए कि हमारी लाइफ सच में ही बहुत बोरिंग है, क्योंकि हमें बहुत ज़्यादा कंफर्ट मिल चुके हैं, हमें घर से बाहर नहीं जाना पड़ता। हमारे जो पूर्वज थे वो घर से बाहर निकलते थे, हंटिंग करते थे, गैदरिंग करते थे, जंगलों में रहते थे। हमारा जो डोपामिन सिस्टम में बना है ये परस्यूट के लिए बना है।
अभी मैं थोड़ा सा आगे चल के डोपामिन को समझाऊंगा क्यों ये addiction में इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। मैंने अपना पिछला वीडियो पूरा ही डोपामिन में किया है, आप पहले वो वीडियो देख के इस वीडियो पे बाद में आए तो ज़्यादा अच्छा होगा। तो हम थोड़ी सी मैकेनिज्म डोपामिन की अभी समझेंगे। तो सारा खेल डोपामिन का ही है। तो हमारा ब्रेन तो पावरफुल है, वो तो ची-, नई चीज़ें सीख करेगा। अब हम हंटर गैदर तो है नहीं, जंगलों में तो रहते नहीं, अब इतने कंफर्ट मिल गए तो हमारा जो, जो डोपामिन है हमारे सिस्टम में, जो हमारा ब्रेन है और चीज़ें सीख करता है। तो हम क्या करते हैं, जो कंफर्ट वाली ची-, चीज़ें हैं हम उन चीज़ों में पड़ चुके हैं। अब हमारा जो ब्रेन वैसे बना हुआ है कि जंगलों में जाएं, खुद वो करें, हंटिंग करें, ये सब चीज़ों के लिए बना हुआ है, इतना पावरफुल ब्रेन होता है। पर हम लोग क्या कर रहे हैं, बहुत ही चीप चीज़ों से डोपामिन ले रहे हैं। घर पे बैठ के आइसक्रीम खा के, टीवी देख के, नेटफ्लिक्स देख के, पॉर्न देख के, और ये सब चीज़ों में हम लोग डोपामिन ले रहे हैं, ना कि हम कोई चीज़ का रियल में परस्यू में निकल रहे हैं घर से। सो गाइस, आपको मैं मेन चीज़ समझाऊंगा, आपसे समझना है addiction को साइंटिफिकली। डॉक्टर एना लेम्की की एक एनोलॉजी है, एक मैकेनिज्म है, अगर आप इसको समझ गए तो आप addiction से बहुत ईजिली बाहर आ सकते हैं। तो ये बहुत सिंपल है, ज़्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं है। इसको बोलते हैं पेन प्लेजर बैलेंस। आपको सी सॉ का पता होगा, ग्राउंड में जाते हो, खेलते होगे, बचपन में खेला होगा, जिधर बंदा एक साइड बैठता है एक साइड ऊपर चली जाती है, और जब उधर वेट आता है तो एक साइड ऊपर चली जाती है, इसे सी सॉ बोलते हैं। तो आपको क्या समझना है, आपको लाइफ में अच्छा करना है तो बैलेंस होना पड़ेगा आपका लाइफ में। Let's say ये प्लेजर वाली साइड है और ये पेन वाली साइड है। अगर आप प्लेजर वाली साइड को बहुत ही टिप करेंगे तो पेन अपने आप उठेगी उधर। अगर आप पेन को दबाओगे तो प्लेजर उठेगा। बहुत सिंपल है गाइस। लोग जैसे आप प्लेजर चीज़ें परस्यू कर रहे हैं, जैसे आप घर पे बैठे हो आइसक्रीम खा रहे हो, मतलब प्लेजर की तरफ पुश कर रहे हो, साथ में नेटफ्लिक्स देख रहे हो और प्लेजर दबा रहे हो, साथ में पॉर्न देख रहे हो, साथ में कुछ दोस्त बैठे हुए हैं, हाँ socialconnection जो होता है, जो हम साथ लोगों के साथ टाइम बिताते हैं, वो भी एक सोर्स ऑफ डोपामिन है। नेटफ्लिक्स सोर्स ऑफ डोपामिन हो गया, आइसक्रीम हो गई, आपके स्नैक्स हो गए, पॉर्न हो गया और आपके दोस्त हो गए, ये सब डोपामिन सोर्स हैं। आप क्या कर रहे हैं, प्लेजर साइड पे बहुत ही पुश कर रहे हैं। जब आप छोड़ोगे तो आपको पेन फील होगी। तो लोग क्या करते हैं, वो पेन वाली स्टेट में नहीं रहते, जैसे ये पेन हो रही है वो उधर ही लगे रहते हैं। जैसे आप स्क्रॉल कर रहे हो सोशल मीडिया में, तो आप स्क्रॉल करते हो, थोड़ा आपको प्लेजर मिलता है पहले, तो आप प्लेजर जब आप जैसे आप छोड़ोगे थोड़ी सी आप पेन एक्सपीरियंस करोगे, तो जो आपको पेन होगी वो आपको स्क्रॉल करती रहेगी, आपको मज़ा नहीं आ रहा है आप तो भी स्क्रॉल करोगे। आपको पता है जब आप छोड़ोगे बिल्कुल वो, तो आपको वो पेन वाली स्टेट में होगे, आपको नॉर्मल चीज़ें अच्छी नहीं लगेंगी। अब क्या करें, जैसे आप सोशल मीडिया स्क्रॉल कर रहे हो, जैसे आपका आधा घंटा हो गया, आप छोड़ने का मन नहीं कर रहा है, तो इधर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सीक्रेट छुपा हुआ है जो आप अपनी लाइफ में अप्लाई करके addiction से बाहर आ सकते हैं। जैसे कि आप अभी आपकी ये बेस लाइन है, एक डोपामिन होता है, एक बेस लाइन होती है एक पीक होता है और एक होता है ट्रॉफ स्टेट। ये मैंने पिछली वीडियो में बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है, आप वो वीडियो जाके चेक कर सकते हैं। तो जो मैं आपको बता रहा हूँ ये आप उससे भी समझ सकते हैं। ये आपकी बेस लाइन है डोपामिन की, इधर आप नॉर्मल फील करते हैं। कुछ लोग क्योंकि ये बेस लाइन कम हो जाती है जो addiction में होते हैं, डिप्रेस्ड होते हैं। क्यों होती है? अगर आप बहुत ही ज़्यादा प्लेजर्स परस्यू करते रहे over over the period of time, जैसे आप बहुत ही चीज़ें चीप डोपामिन लेते रहे, जैसे फ़ोन देखते हो, बहुत ही सोशल मीडिया चलाते हो, टीवी देखते हो, पूरा दिन कोई आपका इंटरेस्टिंग शो आता है, तो आप क्या करते हो, आपकी over the period of time baseline कम होती जाती है। अगर स्टडीज़ बोलती हैं जिन लोगों की बेसलाइन कम है, ये बहुत बड़ा रीज़न है कि वो लोग डिप्रेशन में होते हैं। तो आपको बेसलाइन अपनी ऑप्टिमाइज़ रखनी है लाइफ में। आप कभी भी मोटिवेशन लैक नहीं करेंगे, क्योंकि डोपामिन ही एक केमिकल है जो आपको मोटिवेटेड रखता है थ्रू आउट डे। अगर आपको मोटिवेशन लूज नहीं करनी तो आपको अपनी बेसलाइन बढ़ानी है डोपामिन की। वो कैसे बढ़ेगी? आप डोपामिन लो, मैं नहीं बोलता कि मत लो, पर अच्छी चीज़ों से लो। वो भी हम डिस्कस करेंगे कौन सी चीज़ों को आप परस्यू करो, कौन से ऐसे डोपामिन चीज़ों से डोपामिन लो जो आपकी लाइफ और अच्छी करें। ये जो चीप डोपामिन बोलते हैं इन सब चीज़ों को, ये जो आप टीवी से लेते हो, फ़ोन से लेते हो और गेम से लेते हो, ये चीज़ों से हमें डोपामिन कम लेना है और अच्छी चीज़ों को परस्यू करके हमें डोपामिन ज़्यादा लेना है। तो गाइस, अभी जैसे मैंने आपको बताया कि अगर आप बहुत सारा इधर टिप कर रहे हैं तो आपको पेन होगी। इधर आपको क्या करना है, इधर आपको जैसे आपने सोशल मीडिया चलाया, स्क्रॉल कर रहे हो, तो आपने प्लेजर पे दबाया, अब आपको पेन होगी। इधर की क्या है जो आपकी लाइफ चेंज कर सकती है कि आपको वेट करना है। ये ही सबसे बड़ा सीक्रेट है भाई, आपको वेट करना है। क्या होता है कि जब आप वेट करते हैं, जो जो पेन वाली स्टेट है वो अपने आप नॉर्मल बेसलाइन में आ जाती है, तो आप फिर से नॉर्मल फील करने लग जाते हो। बस ये ही एक की मैसेज है इस वीडियो का कि अगर आप कोई भी चीज़ परस्यू करते हैं, आपको उसके बाद क्या करना है, वेट करना है। जैसे आपने बहुत प्लेजर दबा भी दिया, कोई चक्कर नहीं, आप वेट करो, आप दूसरी और और ज़्यादा आपका सिस्टम, आपका ब्रेन बोलेगा और परस्यू करो। जैसे आपने एक चॉकलेट खाई, आपका ब्रेन बोलेगा और खाओ, क्योंकि आप उस टाइम सफरिंग फील कर रहे हो। अब प्लेजर के लिए नहीं खा रहे, वो सफरिंग को, वो पेन को मिटाने के लिए खा रहे हो। अपने दिमाग में रखना है कि अब मैं कुछ नहीं करूँगा, वेट करूँगा। वो डिप्रेस स्टेट है, उससे जूझो, उससे जाओ, गो थ्रू करो, वो पेन वाली स्टेट में रहो, वो थोड़े टाइम के बाद अपने आप नॉर्मल में आ जाएगी, आप अच्छा फील करने लग जाओगे। सो गाइस, इसलिए बोलते हैं कि बॉर्डम हमारी लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट है। लोग बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ों के पीछे भागते हैं। लाइफ में अच्छे जीने के लिए बॉर्डम को एक्सेप्ट करें, बॉर्डम में रहना सीखें, वेट करें चीज़ों का, हमेशा स्टिमुलेंट मत देखें, शांति में अकेले में बैठें, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। इससे आप अपनी बेसलाइन रीसेट कर सकते हैं। मैं इधर आपको बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ बताने वाला हूँ कि अगर आप किसी addiction में फंसे हो, आपको वो addiction से बाहर आना है तो कैसे आ सकते हैं। मैं आपको बहुत तगड़ा टूल देने वाला हूँ जो डॉक्टर एना लेम्की ने अपनी 20 साल की प्रैक्टिस में लोगों में अप्लाई करके बहुत सारे लोगों को addiction से निकाला है। ये टूल stanforduniversity में यूज़ होता है। आप india में किसी भी गांव में बैठ के ये वाली स्ट्रेटजी यूज़ करके आप addiction से बाहर आ सकते हो। यहाँ दुनिया में किसी भी कोने में आप बैठे हो, आप ये stanforduniversity की ये जो साइकेट्रिस्ट ने ये जो टूल निकाला है, आप यूज़ करके addiction से बाहर आ सकते हैं। ये टूल बहुत सिंपल है। लेट से अगर आपको सोशल मीडिया का addiction है, किसी दारू का addiction है, किसी ड्रग का addiction है, पॉर्न का addiction है, video games का addiction है, आपको क्या करना है, इसको बोलते हैं थर्टी डेज डोपामिन डिटॉक्स। आपको तीस दिन तक वो चीज़ तीस दिनों के लिए बंद करनी है। फॉर एग्जांपल, अगर आप इंस्टाग्राम में बहुत ही स्क्रॉलिंग करते हैं, आपको लगता है कि आप बहुत एडिक्टेड हो, आपको इंस्टाग्राम एक महीने के लिए डिलीट करना पड़ेगा। क्या करना, उससे क्या होगा कि आपके शुरू के कोई भी आप थर्टी डेज डिटॉक्स करोगे, आपके शुरू के वन से फोर्टीन डे, मतलब दो हफ्ते बहुत ही मुश्किल जाने वाले हैं। आपको बहुत पेन फील होगा, आपको मन करेगा आप चीज़ यूज़ करो, बट शुरू के दो वीक बहुत ही हार्ड होंगे। क्या होगा कि आप बहुत ही, आपकी बेसलाइन बहुत ही कम हो जाएगी, आप डोपामिन डेफिशिएंट जो नीचे वाली बेसलाइन से नीचे रहोगे, वो स्टेट बहुत ही पेनफुल होती है। आपको दो वीक तक एक्सपीरियंस कर सकते हो, डिपेंड्स ऑन इंडिविजुअल। तो आपको क्या करना है, वो दो वीक जैसे तैसे निकालने हैं। तो आपका क्या होगा, इवेंचुअली आपका डोपामिन अपने आप, आपका ब्रेन अपने आप डोपामिन प्रोड्यूस करने लग जाएगा। जो आप स्टिमुलेंट ले रहे थे पहले, गेम से ले रहे थे, पॉर्न से ले रहे थे, सोशल मीडिया से, सोशल मीडिया से ले रहे थे, अब वो क्या होगा, आपका ब्रेन खुद प्रोड्यूस करेगा, आपकी इवेंचुअली बेसलाइन बढ़ जाएगी आफ्टर थर्टी डेज। और शुरू के फोर्टीन डेज, दो हफ्ते बहुत ही मुश्किल होने वाले हैं। तो आप जाने ये चीज़ कि ये कैसे मैकेनिज्म काम करती है, क्योंकि बेसलाइन से नीचे होगा आपका डोपामिन तो उसको ब्रेन को खुद प्रोड्यूस करने में टाइम लगता है। आप स्टिमुलेंट बंद करोगे, शुरू के दो वीक बहुत हार्ड होंगे, बट आफ्टर that क्या होगा, इंटरेस्टिंग चीज़, जब एक महीना आप कर लोगे तो आप किसी भी addiction से बाहर आ सकते हो। अब आपकी हेल्दी बेसलाइन बन चुकी होगी। आफ्टर थर्टी डेज जो पेशेंट डॉक्टर एना लेम्की के पास आते हैं, डॉक्टर एना लेम्की उनको बोलती है, एडवाइस देती है, अगर आप ये चीज़ आप ज़िंदगी भर के लिए छोड़ सकते हो तो बहुत ही गुड आइडिया है, पर अगर आप जैसे आप चलाना चाहते हो, जैसे आप इंस्टाग्राम चलाना चाहते हो दोबारा आफ्टर थर्टी डेज, या कुछ कोई ड्रिंक, अगर आप दारू पीते हैं तो आपको ड्रिंक लेनी है, तो क्या कर सकते हैं आप, मॉडरेशन में कर सकते हो। जैसे आप वीक में एक दिन या दो दिन आप दिन बना लो, उस दिन ले सकते हो। मतलब अनवांटेड, या जैसे आप इंस्टाग्राम चलाते हो, आप बना दो, मैं दिन में बस एक घंटा चलाऊँगा या दो घंटे चलाऊँगा, टाइम रख लो कि मैं इतने बजे से इतने बजे तक बस चलाऊँगा, उसके बाद नहीं चलाऊँगा। तो आपको इतनी पेन नहीं होगी उस टाइम। तो आप एक नई हैबिट डेवलप कर चुके हो थर्टी डेज़ में, अब आप किसी भी addiction से बाहर आ सकते हो। अब क्या होता है, बहुत सारे लोग रिलैप्स कर देते हैं, मतलब जैसे उन्होंने कुछ छोड़ा थोड़े टाइम के लिए, फिर वो चीज़ में पड़ जाते हैं। इसके दो ट्रिगर होते हैं, या तो आपकी ज़िंदगी में कुछ बैड चीज़ हो जाए तब लोग परस्यू करते हैं, क्योंकि वो फिर से डोपामिन डेफिशिट स्टेट में होते हैं। वो अगर सोचते हैं किसी ड्रग के बारे में, किसी ड्रग के बारे में उनको बहुत ही अच्छा फील होने लग जाता है, तो वो क्या करते हैं, वो ड्रग को परस्यू करके फिर से उसी चक्कर में पड़ जाते हैं। कुछ लोगों के लिए गुड इवेंट भी होते हैं, जैसे उनके घर पे कोई बच्चा हो गया, कोई भी लाइफ में कोई गुड इवेंट हो जाते हैं, तो वो फिर उनका वो भी एक ट्रिगर है। दो ट्रिगर हैं, या गुड थिंग होती है उनकी लाइफ में या बैड थिंग होती है। किसी भी चीज़ से वो रिलैप्स करते हैं, दोबारा उन चीज़ों में पड़ जाते हैं। तो एक और आपको टूल देने लगा हूँ मैं इधर। तो जब भी आप addiction वाली जर्नी में जा रहे हो तो हमेशा ट्राई करें कि आप सच बोलें। सच बोलने से क्या होता है, हमारे ब्रेन की सर्किटरी होती है, जैसे प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स होता है हमारा ब्रेन का पार्ट, ये जो हमारा माथे के पीछे है, ये हमारा ब्रेन का पार्ट सोचने में काम आता है। जब भी आप कोई भी लॉजिकल थिंकिंग करते हैं, मैथ्स करते हैं, प्लानिंग करते हैं, ये सब प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स है। जो लोग गुड नहीं है डिसीजन मेकिंग में, उनकी प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स वीक होती है। जब आप सच बोलते हैं, आप अपनी प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स स्ट्रेंथन कर रहे हो, उससे क्या होगा, आप अपनी अच्छी डिसीजंस लोगे लाइफ में। जैसे कि अगर आप लंबा भी सोचना चाहते हो, आज से दस साल बाद, पाँच साल बाद, ये सब प्लानिंग करते हो आप, ये सब प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स का काम है। जिनकी ये प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स वीक होती है, वो अच्छी डिसीजन नहीं लेते लाइफ में। वो ये नहीं सोचते आज मैं पीऊँगा तो कल क्या होगा, मेरी फैमिली में ये सब मेरा बर्बाद हो सकता है। तो आप अगर सच बोलते हैं, जैसे आप आपने रिलैप्स किया, कुछ भी किया अपनी जर्नी में addiction छोड़ने की, तो आप सच बोलें, उससे क्या होता है, आप अपनी प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स स्ट्रॉन्ग करेंगे और उससे आप बेटर पोजीशन में होंगे, आप सोच सकते हैं। फिर आपकी प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स स्ट्रांग होगी तो आप लाइफ में आप सो आपको पता होगा कि इसके लॉन्ग टर्म नेगेटिव इफेक्ट्स क्या हैं। जैसे आप पूरा दिन वीडियो गेम खेल रहे हैं बैठ के, पॉर्न देख रहे हैं, आपको पता, आप सोचोगे बैठ के कि अगर मैं ऐसे ही करता रहा, मेरी लाइफ में आगे आज से एक साल बाद, दो साल बाद मेरे रिलेशन ख़राब हो सकते हैं और मेरी सारी ज़िंदगी ख़राब हो सकती है, बर्बाद हो सकता हूँ मैं। तो ऐसी सब थिंकिंग के लिए आपकी प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स आपका साथ देगी। और दूसरी इंटरेस्टिंग चीज़, अगर आप सच बोलते हैं तो अब आप इंटीमेट कनेक्शन बनाते हैं लोगों से, आप अच्छे से जुड़ पाते हैं। तो वही कनेक्शन एक चाहिए हमारी लाइफ में, वो भी एक बहुत ही अच्छा डोपामिन का सोर्स है, जिधर आप अच्छे से खुल पाते हैं लोगों को। जो लोग झूठ बोलते हैं वो अच्छे से कनेक्ट नहीं होते, तो आपको क्या करना है, सच बोलना है और लोगों के साथ जितना कनेक्ट होगे उतना आपको डोपामिन लोगों से मिलेगा, आपको वो ड्रग या कोई चीज़, कोई बिहेवियर से डोपामिन नहीं लेना पड़ेगा। तो सच बोलने के बहुत बेनिफिट्स हैं। ये वीडियो का फाइनल मैसेज है। तो मैंने आपको बताया था प्लेजर होता है, पेन होता है। तो जब प्लेजर दबाते हो तो पेन होता है, आपको क्या करना है, पेन दबानी है, उससे भी आपको लाइफ में हैप्पीनेस मिलेगी। इसका मतलब डोपामिन आपको लेना है, बट हार्ड चीज़ों से लेना है। जैसे आप स्टडी करके डोपामिन लोगे, जब आप पढ़ोगे दो घंटे बैठ के एक घंटा, उसके बाद जब उठोगे आपको बहुत ही अच्छा डोपामिन मिलेगा, जिससे आप जैसे आपने पेन पे पुश किया तो आपको प्लेजर इवेंचुअली मिलेगा। आप फास्टिंग कर सकते हैं, जैसे फूड की फास्टिंग हो सकती है, जैसे आप बहुत शुगरी फूड खाते हैं, अगर आप फास्टिंग करोगे उसके बाद कुछ भी खाओगे, इवन ब्रोकली भी खाओगे, उससे भी आपको मज़ा मिलेगा। कोल्ड शावर हो गया, कोल्ड शावर हमारी health के लिए बहुत अच्छा है। तो डेटा बताता है कि जितना मज़ा लोगों को कोकेन से आता है उतना आफ्टर कोल्ड शावर एक नॉर्मल बंदे को भी आता है, और ये बहुत हेल्दी है। तो आप कोल्ड शावर परस्यू करें, पेन होगी शुरू में, पर उसके बाद आप दो चार घंटे के लिए जन्नत में जाने वाले हो। exercise से डोपामिन ले सकते हो, ये भी हार्ड है, आप जिम में जाओगे आप एफर्ट डालने पड़ते हैं, बट एट द एंड आपको बहुत अच्छा फील होगा। आप मेडिटेशन कर सकते हैं, योगा कर सकते हैं, ये थोड़ा हार्ड है, आपको बॉडम में बैठना पड़ेगा, बट आफ्टरवर्ड आपको बहुत अच्छा डोपामिन रिलीज मिलेगा। तो आपको ऐसी हार्ड चीज़ें से डोपामिन लेना है, ना कि चीप डोपामिन्स लेने हैं। वीडियो हो गया, पॉर्न हो गया, अल्कोहल होगी, ड्रग्स हो गए, इन चीज़ों से बचें और हार्ड चीज़ें परस्यू करें। थैंक यू गाइस, यही था मेरा मैसेज इस वीडियो का। आई होप आपको ये इंटरेस्टिंग लगी होगी। huberman lab Hindi का यही एक मकसद है कि आपको अच्छी इन्फॉर्मेशन hindi में मिले। बहुत सारे लोग इंग्लिश कंटेंट नहीं सुनते। मैं अपने फ्रेंड्स को भी बहुत रेकमेंड करता हूँ, बट वो बोलते हैं कि अगर ये कंटेंट hindi में होता तो हम भी सुनते। मैंने एफर्ट किए हैं इस वीडियो को hindi में बनाने में, समराइज़ करने के लिए कि आप, अगर आप hindi लिसनर भी हो तो आप बेनिफिट्स उठा सको चीज़ों का। Thank you so much for joining me. I hope I will see you in next video.